हेलो गाइस, आज हम छोले चावल बनाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं छोले चावल बनाना। सबसे पहले हम छोले बनाएंगे। ये हमने एक छोटा बाउल छोले लिए थे, इनको हमने उबाल लिया है। ये देखो, इसको हमने अच्छे से उबाल लिया है और इसमें हमने नमक भी डाला है एक चम्मच। आप अपने स्वाद अनुसार नमक डालना। और ये मैंने तीन टमाटर लिए हैं, इन इनको मैंने मिक्सी में पीस लिया है। और ये कुछ मसाले लिए हैं, लाल मिर्ची पाउडर आधा चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच और एक चम्मच हमने धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार लिया है क्योंकि हमने छोले में भी पहले नमक डाला हुआ है। और ये हमने दो हरी मिर्च ली हैं, इनको बारीक कट कर लिया है। एक अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको चॉपर में चॉप कर लिया है। और आठ से दस लहसुन की कलियां ली हैं, इनको भी हमने चॉपर में चॉप कर लिया है। और ये मैंने तीन बड़े प्याज लिए हैं, इनको बारीक कट कर लिया है। तो आइए बनाते हैं। सबसे पहले काले चने बनाएंगे। ये मैंने कढ़ाई ली है। सबसे पहले मैं कढ़ाई में ऑयल डालूंगी। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें चुटकी भर हींग डाल दूंगी और अब मैं इसमें आधा चम्मच जीरा डाल दूंगी। ये हमारा जीरा चटक चुका है। अब मैं इसमें ये प्याज डाल दूंगी और इन्हें प्याज को मैं ब्राउन होने तक भूनूंगी प्याज को। ये हमारे प्याज हल्के हल्के भुनने लगे हैं। मैं लहसुन डालना भूल गई थी, अब मैं इसमें थोड़ा सा ये लहसुन डाल दूंगी और इसे भी मैं प्याज के साथ ही भून लूंगी। ये हमारे प्याज भुन चुके हैं, हो चुके हैं हमारे प्याज। अब मैं इसमें ये अदरक डाल दूंगी और साथ ही मैं ये टमाटर डाल दूंगी इसमें।
और अब मैं इसमें ये मसाले डाल दूंगी, साथ ही हरी मिर्च डाल दूंगी मैं। और अब मैं इसमें ये थोड़ा सा पानी डालूंगी और मसाले को अच्छे से भुनने दूंगी। ये हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसमें ये चने डाल दूंगी और थोड़े से चने मैं बचा लूंगी। इन चनों को मैश कर दूंगी थोड़ा सा। मैं इन्हें इससे मैश करूंगी। और ये हमारे चने मैश हो चुके हैं, इन्हें भी मैं इसमें डाल दूंगी और इसे अच्छे से मिक्स करूंगी मैं। और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी। मैं इसमें थोड़ा सा और पानी डालूंगी। मैंने लगभग इसमें आधा गिलास पानी डाला है। और अब मैं इसे पंद्रह मिनट के लिए ढककर पकने दूंगी। हमारे ये चने पकते हैं तब तक हम चावल बना लेते हैं। ये हमने एक गिलास चावल लिए हैं, ये वाला हमने एक गिलास चावल लिए हैं। इनको हमने आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। और ये हमने पाँच से छः कड़ी पत्ता लिया है, इसको हमने कट कर लिया है। आधा चम्मच हमने जीरा और चार लौंग ली है और एक बड़ी इलायची ली है। तो आइए हम कुकर में चावल बनाएंगे। ये मैंने कुकर लिया है और अब मैं इसमें ऑयल डालूंगी।
ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें जीरा और मोटी इलायची लौंग डाल दूंगी। अब मैं इसमें कड़ी पत्ता डाल दूंगी। साथ ही मैं इसमें ये चावल डालूंगी। अब मैं इसमें एक गिलास पानी और ये दो गिलास पानी मैंने इसमें डाल दिया है। और नमक डालूंगी इसमें, मैं स्वाद अनुसार नमक डालूंगी। मैंने इसमें एक चम्मच नमक डाला है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। और मैं इसमें एक सीटी आने तक का इंतजार करूंगी। और इधर हमारे छोले चेक कर लेते हैं। और ये हमारे छोले देखने में कितना बढ़िया लग रहे हैं और ये बनकर तैयार हो चुके हैं हमारे छोले। मैं इन्हें पाँच मिनट और पकने दूंगी। हमारे कुकर में एक सीटी आ चुकी है। गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब मैं इसकी विसल निकलने तक इंतजार करूंगी। तो आइए, ये हमारे छोले बनकर तैयार हो चुके हैं। अब मैं इस गैस को बंद कर दूंगी और छोलों को एक बाउल में सर्व करूंगी। ये मैंने एक चम्मच देसी घी लिया है। अब मैं चनों के ऊपर देगी मिर्च का तड़का लगाऊंगी। ये थोड़े से मैंने अदरक के टुकड़े लिए हैं, इनको हमने लंबा लंबा काटा हुआ है। और ये दो हरी मिर्च, एक हरी मिर्च में से मैंने दो हरी मिर्च कर लिए हैं। और ये चौथाई चम्मच मैं इसमें देगी मिर्च डालूंगी। गैस को मैं बंद कर दूंगी। अब मैं ये तड़का इस कढ़ाई के ऊपर डालूंगी और बाकी बचा हुआ मैं छोले में डाल दूंगी। ये हमारे छोले बनकर तैयार हो चुके हैं। और अब मैं चावल खोल के देख लेती हूँ। हमारे कुकर की विसल निकल चुकी है। ये हमारे चावल देखने में कितने बढ़िया से बनके तैयार हुए हैं। ये देखो कितने खिले खिले चावल बनके तैयार हुए हैं। इन्हें भी मैं एक प्लेट में सर्व करूंगी। ये हमारे छोले और चावल बनकर तैयार हो चुके हैं। हमने छोले के साथ जीरा राइस बनाया है और साथ में ही सलाद कट किया है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।